नमस्कार दोस्तों, Caution Study की ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि हाल ही में UPPCL TG2 का एग्जाम होने वाला है और कंप्यूटर के सेशन में पास होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर दोस्तों हम आपके लिए कंप्यूटर के कुछ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो भी दोस्त अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और क्लासेज आपको पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज के अपने पहले क्वेश्चन पर चलते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रथम गणना यंत्र है, जो प्रथम गणना यंत्र है वो कौन सा है? तो इसको बताओगे अबाकस। अबेकस एक प्रथम गणना यंत्र है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि पैकमैन नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर किस काम में आता है? जो पैक नामक प्रसिद्ध कंप्यूटर होता है ये किस काम में आता है? तो इसका राइट आंसर आपको बताना है। तो यहाँ पर बताओगे इसका यूज हम खेल में करते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले नव क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि किसने प्रथम मैकेनिकल कंप्यूटर का निर्माण किया था? प्रथम मैकेनिकल कंप्यूटर का निर्माण किसने किया था? तो इसमें राइट आंसर बताओगे ब्लेज पास्कल ने, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि किसने पंच कार्ड का आरंभ किया था? पंच कार्ड का आरंभ किसने किया था? इसका राइट आंसर बताना है तो बताओगे इनमें से कोई नहीं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि वह कंप्यूटर जिसका निर्माण प्रथम पीढ़ी में हुआ था उसका क्या नाम है? मतलब वह कंप्यूटर जिसका निर्माण प्रथम पीढ़ी कंप्यूटर से पहले हुआ था। तो यहाँ पर पहले होने वाला बताना, जो प्रथम पीढ़ी से पहले हुआ था वो कौन सा कंप्यूटर था? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे कि विद्युत वाले जो होते हैं, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एनालॉग कंप्यूटर है, तो एनालॉग कंप्यूटर एक कैसा कंप्यूटर है? इसमें राइट आंसर आपको बताना है। तो बताओगे निम्न स्तरीयों पर संप्रेषित करना है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन पीसी का सही व्याख्या है? पीसी फॉर पर्सनल कंप्यूटर होता है, अर्थात तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर राइट आंसर बताओगे ये सभी, जैसा कि यहाँ पर लिखा गया है सभी स्टाफ के लिए स्वतंत्र कंप्यूटर होता है। स्टाफ के लिए उपलब्ध पर्सनल कंप्यूटर जिसका डाटा लेयर सिस्टम से प्राप्त हो सके और और स्व उत्पाद में वृद्धि हो सके, पेंटियम द्वारा निर्मित कंप्यूटर, अर्थात उपर्युक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि लैपटॉप क्या है? लैपटॉप होता है उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर बताओगे लैपटॉप जो होता है ये क्लिनिकल प्रयोगशाला में उपयुक्त कंप्यूटर है, ये भी सही है। कॉम्पैक्ट द्वारा निर्मित कंप्यूटर है, ये भी सही है। छोटे हल्के कंप्यूटर जो जुटकेस में आ सकते हैं, ये भी सही है, अर्थात ये सभी सही है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सुपर कंप्यूटर है, तो सुपर कंप्यूटर कैसा कंप्यूटर होता है? इसमें राइट आंसर आपको बताना है। तो नाइन में राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बताओगे ऑप्शन नंबर डी, ये बहुत सारे ये एक एक साथ बहुत सारे प्रयोक्ता के डाटा प्रोसेस करता है। ये तीव्र और महंगी कंप्यूटर सिस्टम है, बड़े संगठनों में उपयोगी, अर्थात उपर्युक्त सभी इसमें भी सही है। अगले कंप्यूटर की बात करते हैं। अगला कंप्यूटर कह रहा है कि इनमें से कौन सही नहीं है। इसमें से ये बताना है कौन सा सही नहीं है। तो इसमें राइट आंसर बताओगे। इस क्वेश्चन को पॉज करके अच्छे से पढ़ करके आप देखेंगे तो इसमें राइट आंसर आ जाएगा पाम टॉप कंप्यूटर हल्का और बेज जेब में आ सकती है। मतलब ये छोटा कंप्यूटर होता है, ऐसा नहीं है। कंप्यूटर वो होते हैं जो बड़े होते हैं। यहाँ पर कह रहा है कि पाम टॉप कंप्यूटर हल्का तथा जेब में आ सकता है, तो जेब में आने वाला जो होता है उसे कंप्यूटर नहीं कहते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कंप्यूटर का बुनियादी संरचना का विकास किया था, तो कंप्यूटर के बुनियादी संरचना का विकास किसने किया था? तो बताओगे चार्ल्स बेबेज ने किया था। ऑप्शन नंबर बी सही है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सबसे बड़ा और सबसे तेज और सबसे महंगा कंप्यूटर है, वो कौन सा है? तो इसमें बताओगे सुपर कंप्यूटर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सामान्य रूप से प्रयुक्त किया जाने वाला कंप्यूटर कौन सा है? तो सामान्य रूप से प्रयोग किया जाने वाला जो कंप्यूटर है उसे डिजिटल कंप्यूटर कहते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्राई क्या है? C R A Y Cray Cray क्या है? तो यहाँ पर राइट आंसर बताओगे एक सुपर कंप्यूटर है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटरों की प्रमुख विशेषता निम्नलिखित में से कौन सी होगी? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा, कहोगे घर घर उपयोग। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ऐसे कंप्यूटर जो पोर्टेबल होते हैं और यात्रा करने वाले प्रयोक्ता में सुविधाजनक होते हैं, वे कौन से कंप्यूटर होते हैं? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे उसे हम लोग लैपटॉप कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कंप्यूटर में आईसी चिप के उत्पादन हेतु तो निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? तो किसकी आवश्यकता होती है? अब इसमें आपको राइट आंसर बताना है। तो सत्रह में बताओगे कि सिलिकॉन की। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि रोगामिन, रोगामिक का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटरों से हुआ था? तो रो, रोगामिक का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर से हुआ था? तो इसमें राइट आंसर बताओगे कि तृतीय पीढ़ी से। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मेन फ्रेम कंप्यूटर के लिए मल्टी ऑपरेट ऑपरेटिंग सिस्टम कहाँ बनाया गया था? तो ये कहाँ पर बनाया गया था? तो इसमें राइट आंसर बताओगे ये जर्मन प्रयोगशाला में बनाया गया था। ऑप्शन नंबर सी सही है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि चार्ल्स बेबेज के प्रथम मैकेनिकल कंप्यूटर को किस नाम से जाना जाता था? तो चार्ल्स बेबेज का जो प्रथम मैकेनिकल कंप्यूटर था उसे किस नाम से जाना जाता था? बताओगे इनमें से कोई नहीं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, विश्व का सबसे पहला सुपर कंप्यूटर कब बना था? तो जो पहला सुपर कंप्यूटर बना था वो उन्नीस सौ छिहत्तर में बना था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, व्यक्तिगत तौर पर किस कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है? तो व्यक्तिगत तौर पर हम किस किस कंप्यूटर का प्रयोग करते हैं तो बताओगे माइक्रो कंप्यूटर का। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कंप्यूटर के जनक किसे कहा जाता है? तो कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे चार्ल्स बेबेज को। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या था? तो भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम कह रहा है तो यहाँ पर हो जाएगा सिद्धार्थ।
अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सबसे तेज़ कंप्यूटर कौन सा है? जो सबसे तेज़ कंप्यूटर है उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर बताओगे सुपर कंप्यूटर। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर, भारत में निर्मित जो परम कंप्यूटर है किस कंप्यूटर के नाम से जाना जाता था? तो यहाँ पर बताओगे सुपर कंप्यूटर के नाम से। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि पूर्व में फोरट्रान के साथ कार्य करने वाले कंप्यूटर किस युग में होते हैं? तो वो किस युग में होते हैं? तो इसमें राइट आंसर बताना है, तो बताओगे दूसरे युग में होते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? तो अट्ठाईस में तो राइट आंसर बताओगे ये चतुर्थ पीढ़ी का है। तो ये किस पीढ़ी का है? तो बताओगे चतुर्थ पीढ़ी का है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि टेली प्रोसेसिंग तथा टाइम शेयरिंग का प्रयोग किस पीढ़ी में हुआ था? तो इसको किस पीढ़ी में किया गया था? तो उनतीस में। तो राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे इसे तृतीय पीढ़ी में किया गया था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, गणना संयंत्र अबाकस के आविष्कार किस देश में होता? तो अबाकस के आविष्कार किस देश में होता? तो बताओगे चीन में हुआ था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में दोष होता था, तो किस प्रकार का दोष होता था? तो इसमें राइट आंसर बताओगे कि बड़ा हो आकार का होता था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, तृतीय पीढ़ी के कंप्यूटर के मुख्य घटक हैं, तो तृतीय पीढ़ी के मुख्य घटक कौन से हैं? तो बताओगे इंटीग्रेटेड सर्किट। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, कार्य पद्धति के आधार पर कंप्यूटर के प्रकार हैं, तो ये कार्य पद्धति के आधार पर कंप्यूटर के प्रकार कौन से हैं? तो इसमें राइट आंसर बताओगे कि डिजिटल एनालॉग दोनों, अर्थात ऑप्शन नंबर ए डी हो जाएगा, एक और दो दोनों सही है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सुपर चिप का प्रयोग मिनी कंप्यूटर में लगाए जाने से super computer super mini computer कहा आ, कहा जाता था, तो इसमें से कौन सा सही है? तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको रा, राइट आंसर बताना है, तो चौंतीस में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि टेलीविज़न के आकार का कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा है? जो टेलीविज़न के आकार का कंप्यूटर है इसमें से कौन सा है? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे कि माइक्रो होते हैं, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि माइक्रो कंप्यूटर की क्षमता डॉट डॉट पर सेकंड होती है, कितने लाख पर सेकंड होती है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे एक लाख सक्रिय होती है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है I M A C एक प्रकार का क्या है? तो I M A C एक प्रकार का क्या है? तो सैंतीस में राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे कि एक प्रकार का मशीन है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एना एनालिटिक इंजन का निर्माण किसने किया था? एनालिटिक इंजन का निर्माण किसने किया था? बताओगे चार्ल्स बेबेज ने किया था। Option number option number C सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक कंप्यूटर की मुख्य विशेषता है? एक कंप्यूटर की मुख्य विशेषता कौन सा है? तो बताओगे गति करना। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एक पीढ़ी के कंप्यूटर के प्रमुख मुख्य इलेक्ट्रॉनिक घटक कौन से हैं? एक पीढ़ी के कंप्यूटर के मुख्य इलेक्ट्रॉनिक घटक कौन से हैं? तो इसमें राइट आंसर बताओगे कि बाल या निर्वात ट्यूब, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि आकार आकार के आधार पर कंप्यूटर के कौन से प्रकार नहीं है? तो इसमें कौन सा प्रकार का नहीं है, मतलब वो कंप्यूटर नहीं है। तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? कहोगे कि ऑप्टिकल जो कंप्यूटर होता है वो सही है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है अंकीय कंप्यूटर डॉट डॉट गणना पर सेकंड होती है, तो कितने हज़ार या कितने करोड़ पर सेकंड होती है? तो इसमें आपको राइट आंसर बताना है। तो यहाँ पर बताओगे ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, करोड़ों। अंकीय कंप्यूटर करोड़ों गणनाएँ पर सेकंड होती है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सुपर कंप्यूटर मिनी कंप्यूटर से कितनी सक्रिय पर सेकंड समाहित होती है? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या बताओगे? यहाँ पर कहोगे ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पाँच लाख। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है माइक्रो कंप्यूटर जो नहीं आते हैं उनका नाम क्या है? माइक्रो कंप्यूटर में जो नहीं आते हैं उनका क्या नाम है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, उन्हें एटॉमिक कंप्यूटर कहते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? तो पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? तो इसमें राइट आंसर आपको बताना है। कहोगे इसमें पंच कार्ड का प्रयोग जोसेफ मैरी ने किया था, ऑप्शन नंबर डी सही है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है निम्नलिखित में से किसे कंप्यूटर का पिता कहा जाता है? तो कंप्यूटर का पिता इसमें किसे कहा जाता है? तो छियालीस में राइट आंसर बताओगे चार्ल्स बेबेज को। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कंप्यूटर का विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो इसमें राइट आंसर बताओगे वान न्यूमान का। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, प्रथम अंकीय कंप्यूटर में ब्लूप्रिंट के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा चार्ल्स बेबेज का। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? तो बताओगे ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि इस सर्वप्रथम आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई थी? आधुनिक कंप्यूटर की खोज कब हुई थी? तो इसमें राइट आंसर बताओगे 1946 में। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया था? तो इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया था? तो राइट आंसर बताओगे किल्बी ने। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है इंटीग्रेटेड सर्किट चिप किसकी परत बनी होती है? जो इंटीग्रेटेड सर्किट चिप होता है उस पर किसकी परत जमी होती है? बताओगे सिलिकॉन की। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत जमी होती है? जो चुंबकीय डिस्क होते हैं उस पर किस प्रकार की परत जमी होती है? तो यहाँ पर राइट आंसर बताओगे आयरन ऑक्साइड की। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा है? तो सर्वाधिक जो शक्तिशाली कंप्यूटर है तिरपन में राइट आंसर हो जाएगा, उसे सुपर कंप्यूटर कहते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो जो डिजिटल कंप्यूटर होता है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या बताओगे?
तो चौवन में right answer option number C बताओगे, वो विद्युत प्रकार का होता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि सुपर कंप्यूटर अन्य कंप्यूटरों से किस प्रकार के संदर्भ में भिन्न है? सुपर कंप्यूटर अन्य कंप्यूटर के संदर्भ में किस प्रकार से भिन्न है? तो पचपन में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, परिकलन क्षमता एवं बृहद स्मृति भंडारण मायक पर कार्य करता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर किस पद्धति का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा छप्पन में? तो राइट आंसर बताओगे ऑप्शन नंबर ए सही है, द्वितीयक अंक पद्धति होते हैं। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि भारत में भारत में विकसित सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था में हुआ था? तो भारत में विकसित पर सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने पता किया था? तो यहाँ पर राइट आंसर बताओगे सी डेक ने किया था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, एकीकृत कंप्यूटर के आविष्कारक किस पीढ़ी में हुआ जन्म लिया था? तो ये किस पीढ़ी से संबंधित है? तो बताओगे तृतीय पीढ़ी से संबंधित है। जो एकीकृत परिपथ आईसी के आविष्कार, I IC for integrated circuit होता है, ये एक प्रकार का चिप है कि आविष्कारक किस पीढ़ी का जन्म हुआ था? तो बताओगे तृतीय पीढ़ी का। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि चतुर्थ पीढ़ी चतुर्थ पीढ़ी का मुख्य अवयव था। तो चतुर्थ पीढ़ी का मुख्य अवयव क्या था? तो इसमें राइट आंसर बताओगे बृहद एकीकृत परिपथ। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि एक छोटे सिलिकॉन चिप पर ट्रांजिस्टरों एवं अन्य इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहते हैं? तो इसमें राइट आंसर क्या बताओगे? इसमें कहोगे कि इसे इंटीग्रेटेड सर्किट जब जब कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, इंटीग्रेटेड सर्किट। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कौन सा डिवाइस उपकरण हाथ पकड़ या हैंड हेड ऑपरेटिंग प्रणाली का इस्तेमाल किया जाता है या करता है, वो कौन सा होता है? तो यहाँ पर राइट आंसर बताओगे पीडीएफ, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि कोई कंप्यूटर एनालॉग डाटा को पहचानने और समझने इसके लिए सबसे पहले इसे क्या करना पड़ता है? तो यहाँ पर राइट आंसर बताओगे सीपीयू के एएलयू द्वारा विश्लेषित किया जाना होगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी सही हो जाएगा। दोस्तों इसी के साथ में सेशन ही समाप्त करते हैं और ये सेशन आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों ये वो क्वेश्चन है जो आपके UPPCL TG2 के एग्जाम में पूछे गए हैं। सारे क्वेश्चन को चैप्टर वाइज कलेक्ट करके आप लोगों को दिया जा रहा है। ये चैप्टर, इस चैप्टर में हमने टोटल बासठ क्वेश्चन पाए थे। तो इसी के साथ में ये सेशन ये समाप्त करते हैं। अगले सेशन में पुनः मिलेंगे। नमस्कार।